Hello everyone, welcome to abhipedia. I am Sarthak, senior faculty abhipedia. So आज का हमारा जो लेक्चर है, this is about types of market, right. ये जो लेक्चर है ये ऑलरेडी हमने एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जहाँ पर हम जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके जो एग्जाम है SSC CGL 2024, उससे रिलेटेड जितने भी रेलिवेंट टॉपिक्स हैं, रेलिवेंट सब्जेक्ट्स हैं, उन सबको हम डिस्कस कर रहे हैं। हमने ऑलरेडी इकोनॉमिक्स के ऊपर भी एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जिसके अंदर हम ऑलरेडी लेक्चर्स कवर कर चुके हैं। ये उसी कंटिन्यूएशन में ही है। तो अगर आपने पहले वाले लेक्चर्स नहीं देखे तो आई सीरियसली रिकमेंड यू कि पहले एक बार वो वाले लेक्चर्स कवर करके आइए, राइट, और उसके बाद इस लेक्चर को कंटिन्यू करना है। And not only just economy, सिर्फ इकोनॉमी ही नहीं, बाकी भी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सबको भी डिस्कस किया जाता है, राइट। abhipedia आपके लिए ये वाले इनिशिएटिव ऐसे फ्री इनिशिएटिव हमेशा लेके आता रहता है। आपके सारे टॉपिक्स, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं SSC CGL से, फिर चाहे वो quant, reasoning, English, GS, GK के बाकी सारे जो टॉपिक्स हैं, history, polity, right, science, each and everything is covered by abhipedia. All we want in return is your support. हमें सिर्फ आपका सपोर्ट चाहिए। You just keep following abhipedia. Rest assured आपकी जितनी भी प्रिपरेशन है everything will be taken care of. आपकी पूरी प्रिपरेशन की केयर की जाएगी, पूरा तरीके से प्रिपेयर हो जाएगा। बट जितना आपको बताया जाता है उतना डेफिनेटली आपको हार्डवर्क तो पुट इन करना पड़ेगा, राइट। बट हमारी प्रॉप, हमारे एफर्ट ये रहता है कि आप जो एफर्ट पुट इन कर रहे हैं उसका कुछ ना कुछ रिजल्ट जरूर मिले आपको। दैट इज द रीजन हम इस टाइप के इनिशिएटिव्स लेके आते रहते हैं, right. So with all this information let's start our today's lecture. But एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जरूर देना चाहूंगा लेक्चर स्टार्ट करने से पहले, which is about this full length course of SSC CGL exam. 2024 का जो अपना एसएससी का एग्जाम है सीजीएल का, उसके लिए abhipedia ने आपके लिए एक बहुत ही अच्छी चीज लॉन्च कर रखी है, जो कि है फुल लेंथ कोर्स। सब कुछ अवेलेबल है इस कोर्स के अंदर, एक ही जगह पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। फिर चाहे आपके नोट्स हो, मतलब पीडीएफ्स हो आपके नोट्स की, राइट, आपके लेक्चर्स हो, वीडियो लेक्चर्स हो गए, आपके, आपकी मॉक टेस्ट सीरीज हो गई। इनफैक्ट इससे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेंटरशिप, आपको फ्री मेंटरशिप मिलेगी, प्रॉपर गाइडेंस रहेगी आपके साथ हमेशा आपकी प्रिपरेशन जर्नी के अंदर, टू मेक श्योर कि आप अपनी प्रिपरेशन से डाइग्रेस ना हो, आप सही जगह पर टाइम एंड एफर्ट लगा रहे हो, बिल्कुल वेस्ट ना हो आपकी जर्नी। क्योंकि बहुत टाइम एंड एफर्ट बहुत बहुत कुछ लगता है प्रिपरेशन के अंदर, आप अपना टाइम लगा रहे होते हैं, पैसा लगा रहे होते हैं, तो हमें चाहिए कि आप जो टाइम एंड एफर्ट लगा रहे हैं उन सबका कुछ ना कुछ रिटर्न आपको मिले। So if you also want that, you can definitely subscribe to this course. और एक सबसे बड़ी यूएसपी इस कोर्स की क्या है, just look at the price. Normally इसका प्राइस होता है 7500, right, and if you ask me 7500 भी इसके प्राइस के ज़्यादा नहीं है, बिकॉज ये वाला जो कोर्स है आपका सिर्फ सीजीएल के लिए नहीं, बाकी जितने भी एग्जाम्स हैं एसएससी के लिए उसके लिए भी इक्वली रेलिवेंट है। बट आपके लिए स्पेशल ऑफर पे ये कोर्स डिस्काउंट पे आपको फोर ट्रिपल नाइन, पाँच हज़ार ही पूरे नहीं ले जा रहे, फोर ट्रिपल नाइन के अंदर आपको पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा।
इस कोर्स का जो रजिस्ट्रेशन लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, साथ में सपोर्ट नंबर ही प्रोवाइडेड है, कोई भी क्वेरी आप सपोर्ट नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं, राइट। ओके, और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और, एक व्हाट्सएप ग्रुप है, राइट, जिसका लिंक बाय द वे नीचे बायो में मिल जाएगा आपको। And the biggest thing, it is free of cost, absolutely free of cost. इस लिंक को ज्वाइन करके, इस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करके आपकी कोई भी एग्जाम रिलेवेंट क्वेरी है आप उस ग्रुप के अंदर फ्रीली हमसे पूछ सकते हैं। You can ask us at any time, right. But ध्यान रखिए बस एग्जाम रेलिवेंट होनी चाहिए, कुछ ऐसा वैसा नहीं। सो, इस, इसका लिंक नीचे बायो में मिल जाएगा। Immediately if you ask me, मैं आपकी जगह होता तो इसको तो अभी कभी ज्वाइन कर लेता without wasting any time, right. इसका, इसको ज्वाइन करें and resolve all your queries related to the exam, right. Okay, so now with all this information let's start our today's lecture which is about market and types of market. Basically exam में जो हमारे क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे types of market के ऊपर, कि डिफरेंट types of market है उनसे रिलेटेड MCQ's आएंगे। कुछ MCQ's हम इस वीडियो के लास्ट में भी डील करेंगे, राइट। आपको जस्ट टू टेल you कि किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। And as far as this topic is concern, इस वीडियो के थ्रू अगर आप इस वीडियो को कवर कर लेंगे आपके सारे के सारे क्वेश्चंस डेफिनेटली टैकल हो जाएंगे। You don't need to go anywhere else, you don't need to look after anywhere else. एक वीडियो और आपके मार्केट स्ट्रक्चर का सारे के सारे क्वेश्चंस टैकल डेफिनेटली हो जाएंगे, राइट। ओके, सो अब बात आती है मार्केट की कि भाई मार्केट होती क्या है। सबसे पहले आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि मार्केट इसको बोला जाता है, types of market से पहले। So market is a place, ये एक ऐसी कॉमन प्लेस है, या फिर से it is a common place where buyers and sellers meet, where buyers and sellers both meet, मिलते हैं इन एक्सचेंज, और करते क्या मिलके, एक्सचेंज करते हैं किस चीज का, exchange of goods and services, right. आप ज्यादा दूर ना जाइए, अपने आपकी लोकल मार्केट, कोई ना कोई लोकल मार्केट आपको पता होगी, घर के पास होंगी, तो वहां पर क्या हो रहा होता है, एक जगह, एक कॉमन जगह है जिसको आप बोलते हैं कि फलाना मार्केट, जैसे लाजपत मार्केट या कोई भी मार्केट, सरोजनी, कुछ भी जो भी मार्केट है, वहां पर क्या है, वहां पर शॉप्स बनी हुई है, आप जाते हैं अपना सामान परचेज करते हैं। तो वहां पे क्या हो रहा है, यू आर अ बायर, आप एक बायर है, और जो शॉपकीपर है, शॉप ऑनर है, वो क्या है, एक सेलर है। तो एक मार्केट मतलब एक कॉमन प्लेस मिल गई, एक जगह मिल गई जहां पर बायर, एज अ बायर आप गए और सामने सेलर आया, उन्होंने अपनी जो गुड्स और सर्विसेज है वो कुछ ना कुछ सामान बेच रहा होगा, तो आप जाते हैं, पैसे देते हैं और सामान लेके आते हैं वहां से, राइट। तो गुड्स एंड सर्विसेज एक्सचेंज हो रही हैं। कई जगह पर सर्विसेज भी होती है, लाइक एजुकेशन सर्विसेज है, हॉस्पिटैलिटी है एंड ऑल that, तो वहां पर भी वो सर्विसेज मिलती है आपको। जरूरी नहीं फिजिकल गुड हो, सर्विसेज भी हो सकती है। और एक्सचेंज में क्या होता है, नॉर्मली मनी ही होता है, इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन ही होंगी, यस और नो? सो ये होती है जनरली मार्केट। अब मार्केट भी बेसिकली आज की डेट में if you ask me, market जरूरी नहीं सिर्फ फिजिकल लोकेशन पे एग्जिस्ट कर रही हो एज सच, कि जहाँ पर आप जाओ आपको दिखे सब कुछ फिजिकली विजिबल और टच कर सको आप। डिजिटल मार्केट्स भी हैं, like for example Flipkart, Flipkart हैं आपके डिजिटल, आपके अमेजन है, शॉपिंग पोर्टल है, बड़े सारे हैं ऑल, वो भी एक टाइप की मार्केट ही है। वहाँ पर क्या है, वहाँ पर you buyer as a buyer you go, you surf, आप ऑनलाइन शॉपिंग देखते हैं, आप ऑनलाइन चीज़ें सर्व करते हैं, और जो वहाँ पे सेलर है जिन्होंने ऑनलाइन रजिस्टर कर रखा है वो अपने प्रोडक्ट्स वहाँ पे सेल कर रहे हैं। तो वो एक मार्केट प्लेस, कॉमन प्लेस मिल गया, बस वो e market place, electronic market place है। यस और no? So these are all kinds of market. और भी बहुत सारे एग्जांपल्स होते हैं, लाइक आपके शेयर मार्केट है, फाइनेंशियल मार्केट है, वो भी एक टाइप की मार्केट ही है वैसे तो, क्लियर है। बट जो अपने एग्जाम में क्वेश्चंस आएँगे ना, वो मार्केट के स्ट्रक्चर के ऊपर आएँगे, उसमें आपसे फाइनेंशियल मार्केट्स वगैरह नहीं पूछेंगे। जो जिस टाइप के स्ट्रक्चर, जिस टाइप के टाइप्स ऑफ मार्केट पूछे जाएँगे वो हम लेक्चर में देखेंगे। बट I hope आपको जरूर समझाने के लिए जरूर था कि मार्केट क्या होती है। क्लियर है? यस और नो? ओके ओके, सो देखते हैं डेफिनेशन क्या बोलती है मार्केट की। Market is a place, market is a place where both buyer and seller exist for the purpose of buying and selling goods and services, right? चीज़ों को रटना नहीं है, जितना ज़्यादा हो सके समझ के करना है। रट के करोगे तो प्रॉब्लम क्या होगी उसमें कि आप एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ क्वेश्चन ही प्रिपेयर करके जा रहे हो एक तरीके से। अगर क्वेश्चन को थोड़ा घुमा के पूछ लिया या कुछ अलग टाइप से पूछ लिया तो वहाँ पे फंस जाओगे। लेकिन अगर चीज़ों को होलिस्टिकली समझ के जाओगे, अच्छे से समझ के जाओगे, कॉम्प्रिहेंसिवली चीज़ों को पढ़ के जाओगे, तो डेफिनेटली किसी भी टाइप का क्वेश्चन अगर इस टॉपिक से आएगा तो आप उसको टैकल कर जाओगे, स्कोर कर जाओगे। एक एक नंबर इंपॉर्टेंट है, एक एक मार्क इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जो आपका स्टैटिक वाला जो पार्ट होता है, यहाँ से तो आपको हर एक नंबर निकाल के लेके जाना है। ये वाले क्वेश्चन मिस करने के नहीं होते, ये लो हैंगिंग फ्रूट्स है बेसिकली, इनको अच्छे से प्रिपेयर करके जाओ इसे। बाकी जो डायनामिक चीज़ें होती है वो आपके हाथ में नहीं होती, उसमें कई बार चीज़ें आपको पढ़ी हुई आएँगी, नहीं भी आएँगी, हो सकता है नहीं, लेकिन ये जो स्टैटिक पार्ट है यहाँ से अगर आप पढ़ के जाएँगे तो क्वेश्चन आएगा तो डेफिनेटली निकाल के आओगे, करके ही आओगे उसको, राइट। तो, आ, डिस्क्लेमर ये है कि आपने अच्छे से चीज़ों को प्रिपेयर किया होना चाहिए, समझ के करना चाहिए, रट के जाओगे तो बात नहीं बनती उतनी, राइट। ओके, सो देख लिया हमने types of what is market. Now let's see the types of first type of market. जो पहली टाइप ऑफ मार्केट आती है वो आती है अपने according to structure perfect competition, right. Perfect competition वाली जो मार्केट्स होती हैं वो क्या होती है वो देखेंगे हम, राइट। सो कुछ बेसिक फीचर मैं आपको इसके बता दूँ। अगर हम बात करें परफेक्ट कंपटीशन, By the way market के अंदर ना, एक अच्छी मार्केट के अंदर क्या पहचान, एक, I should say एक इकोनॉमी, एक अच्छी इकोनॉमी की क्या पहचान होती है कि वहाँ पे जो मार्केट है वो क्या, वहाँ पे एक कंपटीशन जरूर होना चाहिए। मार्केट के अंदर हमेशा कंपटीशन मेंटेन रहना चाहिए। अगर कंपटीशन नहीं होता तो मार्केट कहीं ना कहीं डेड होनी चली जाएगी, राइट। क्यों ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ आपको, एग्जाम्पल समझो, सिंपल सी बात है। अगर कंपटीशन होगा, दो कंपनियाँ हैं, दोनों मान लो कुछ सेम कैटेगरी के प्रोडक्ट्स लॉन्च करती हैं, राइट। तो अगर उनमें मान लो आपके पास ए कंपनी का प्रोडक्ट आया आपके पास, आप गए, आपने ए कंपनी का प्रोडक्ट खरीदा, लेकिन आपको अच्छा नहीं लगा, लेदर उसका प्राइस ज़्यादा लगा आपको, राइट। और यहीं अगर आपको एक ऑल्टरनेट मिले, लाइक बी जो कंपनी है वो ऑल्टरनेट वही सेम प्रोडक्ट दे रही है आपको, तो वो सेम क्वालिटी में दे अगर आपको, राइट, और कम प्राइस में दे आपको, तो you will go for B. तो बी जो कंपनी होगी उसको ए कंपनी जो थी जिसका प्रोडक्ट बिकने कम हो गए, तो ए क्या करेगी, वो बी के साथ कंपटीशन में है तो ए भी अपने प्राइस क्या कर देगी, कम कर देगी, या फिर अगर मान लो क्वालिटी में फर्क है तो क्वालिटी को इंप्रूव करेगी। तो what I am trying to tell कि अगर मार्केट के अंदर कंपटीशन मेंटेन रहता है, अगर कंपटीशन रहेगा तो जो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स या फिर quality of products as well as service delivery वो क्या रहती है, ऑन अ बेटर साइड, हमेशा अच्छी रहेगी, बेटर साइड रहेगी। और अगर ऐसा रहेगा तो हमेशा मार्केट के अंदर डिमांड क्या रहेगी, बनी रहेगी, डिमांड रहेगी हाई हमेशा, लोग चीज़ों की डिमांड करते रहेंगे और डिमांड रहेगी तो सप्लाई भी रहेगा, और अगर सप्लाई रहेगा तो आपकी इकोनॉमी जो है वो चलती रहेगी, वो बूम पे रहेगी, राइट। एक चीज़ तो ये तो समझने वाली चीज़ थी कि कंपटीशन क्यों ज़रूरी है, लेकिन हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, परफेक्ट कंपटीशन। हमें क्या समझना है कि परफेक्ट कंपटीशन वाला जो मार्केट है उसके क्या फीचर्स होते हैं, किसको बोला जाता है बेसिकली, राइट। हमें समझना है कि परफेक्ट कंपटीशन के मार्केट के फीचर्स क्या होते हैं। परफेक्ट कंपटीशन का मतलब होता है कि जहाँ पर गवर्नमेंट का किसी का कंट्रोल नहीं है, बेसिकली गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं कर रही, मार्केट को अपने आप सिर्फ डिमांड और सप्लाई के ऊपर रन करने के लिए छोड़ दिया गया है कि भाई गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है, लोग आप सबको पूरी अपॉर्चुनिटी है, आपको जैसे प्रोडक्ट बनाने बनाओ, एंट्री लेनी है मार्केट के अंदर लो, कोई कंट्रोल नहीं है, कोई, कोई आप पे रेगुलेशन नहीं लगा रहा, आपको जब बाहर जाना है जाओ, राइट। तो उस केस में क्या होगा, कोई भी कंपनी कब सर्वाइव कर पाएगी, जब उसके प्रोडक्ट्स बिकेंगे। उसके प्रोडक्ट्स कब बिकेंगे, जब वो अच्छी क्वालिटी अच्छे प्राइस पे ऑफर करेगा, राइट। सेम हर कंपनी के लिए होगा। तो आपस में जो मार्केट के जो है सिर्फ डिमांड सप्लाई मार्केट की सिर्फ वही डिसाइड कर रहा होगा इसके अंदर, राइट। गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है, मार्केट ही डिसाइड करेगी, राइट। परफेक्ट कंपटीशन होगा ना, कंपटीशन है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से, कोई रेगुलेशन नहीं है, एक्सटर्नल कोई कंट्रोल नहीं है, सिर्फ मार्केट डिसाइड कर रही है, आपकी कंपटीशन ही डिसाइड कर रहा है आपके अंदर। यस और नो, आई बात समझ में? तो इसको बोलते हैं क्या, परफेक्ट कंपटीशन।
मतलब no as such no government regulation, no government regulation, entry और एग्जिट सबको अलाउड है, एंट्री एग्जिट सबको अलाउड है। ये बेसिक से फीचर्स है। लेट्स सी नाउ डेफिनेशन क्या बोलती है, राइट। डेफिनेशन में क्या है? Perfect competition is a market structure where many firms offer a homogeneous products. मतलब सिमिलर से प्रोडक्ट्स आपको दिखेंगे, बहुत सारी कंपनी सेम टाइप के प्रोडक्ट्स भी लॉन्च कर रही होगी। अगर डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के प्रोडक्ट्स होंगे तो उस हर एक कैटेगरी के अंदर बड़े सारे आपके सप्लायर्स होंगे। लाइक फॉर एग्जांपल टूथपेस्ट है तो टूथपेस्ट के बड़े सारे सप्लायर्स हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही कंपनी टूथपेस्ट बना रही है और दूसरी कंपनी सिर्फ टूथब्रश बना रही है। टूथब्रश की बात आती है तो वहाँ पे बड़ी सारी कंपनीज मिलेंगी आपको। ये परफेक्ट कंपटीशन का फीचर होगा, right. Okay, because there is a freedom of entry and exit, see this is important point, freedom of entry and exit, right, and perfect information, right, firms will make normal profits and prices will be kept low by competitive pressure. Price हमेशा kept, प्राइस जनरली लो ही रहेंगे, अगर हाई होगा तो उनके प्रोडक्ट ही नहीं बिकेंगे, क्योंकि इतना कंपटीशन है, इतने सारे सप्लायर्स और हैं, आप इमीडिएटली किसी और पे मूव कर जाओगे उसी टाइम ही। यस और no? Okay, features of perfect competition, right, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ही क्वेश्चंस आते हैं, बट समझ में आ गया तो ये अपने आप समझ में आ जाएगा। चीज़ों को समझ लोगे तो ये रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, वैसे ही समझ में आ चुके होंगे अब तक। पहली फीचर क्या होगा? मैनी फर्म्स, बहुत सारी फर्म्स है तभी तो परफेक्ट कंपटीशन है, लेकिन अगर फर्म्स कम होंगी तो वो परफेक्ट कंपटीशन नहीं होगा, वो अलग टाइप का स्ट्रक्चर बन जाएगा। जनरली कंपटीशन तभी रहेगा ना, बहुत सारी कंपनीज एग्जिस्ट कर रही हैं, तभी तो सब में कंपटीशन की स्पिरिट है, right. Freedom of entry and exit, this will require low sunk cost, don't worry about this. यहाँ पे आपको पॉइंट क्या नोट करना है? Freedom of entry and exit, clear है। All firms produce an identical और homogeneous products, this is also an important feature. Same type के ही प्रोडक्ट्स बनते हैं ऑलमोस्ट परफेक्ट कंपटीशन के अंदर, राइट। अभी एग्जांपल से भी बताया था आपको। All firms are price takers, therefore the firms demand curve is perfectly elastic. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो प्राइस सेट करने प्रोडक्ट्स के, प्राइस किसी भी प्रोडक्ट का परफेक्ट कंपटीशन के अंदर प्रोडक्ट्स का प्राइस कौन डिटरमाइन करेगा? मार्केट डिटरमाइन करती है, ना कि बंदे। मार्केट डिटरमाइन करते हैं, ना कि कोई कंपनी खुद डिटरमाइन नहीं कर पा रही होती। मार्केट के जाएँगे, देखेंगे भाई क्या रेट चल रहा है प्रोडक्ट्स का, अकॉर्डिंगली वो प्राइस बनाएँगे, अपने हिसाब से नहीं बना पाते। अगर करेंगे मान लो ज़्यादा रख देंगे तो प्रोडक्ट सेल नहीं होंगे उनके, right. Okay, so demand curve is perfectly elastic basically, right. तो डिमांड, अब ये डिमांड परफेक्टली इलास्टिक, इनइलास्टिक, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, I will tell you in a different video, एक अलग लेक्चर करेंगे तब देखेंगे परफेक्टली इलास्टिक का मीनिंग क्या होता है, टाइप्स ऑफ इलास्टिसिटी क्या होती है, राइट। वो तो पहले उसको समझना पड़ेगा तभी चीज़ें समझ में आएंगी, बट अभी के लिए इतना समझ लो कि इलास्टिक का मतलब क्या होगा यहाँ पर, कि थोड़े से भी चेंज के ऊपर, लाइक आपकी थोड़ी सी भी डिमांड की चेंज के ऊपर प्राइस बड़ा ज़्यादा ऊपर नीचे हो जाता है। या फिर इसको अपोजिट भी समझ सकते हो कि अगर मान लो प्राइस थोड़ा सा भी ऊपर नीचे होता है कि लाइक उसी टाइप डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। फॉर एग्जाम्पल पेप्सी और कोका कोला है, पेप्सी मान लो दस रुपए की है, कोका कोला भी दस रुपए की है, एग्जाम्पल के लिए, या बीस रुपए की समझ लो, आपको वो समझ में आएगा कि पेप्सी बीस रुपए की, कोका कोला बीस रुपए की है। कल को अगर पेप्सी बीस की जगह ट्वेंटी टू रुपीज़ की, बाईस रुपए की हो जाए, तो इमीडिएटली लोग जो है कोका कोला पे शिफ्ट करना स्टार्ट कर देंगे, सिर्फ दो रुपए बढ़ने से ही। बहुत ही थोड़े से प्राइस के बढ़ने पे भी एकदम से डिमांड पे बहुत ज़्यादा चेंज आ गया पेप्सी की। तो ये क्या होगी, बेसिकली इलास्टिसिटी है, इलास्टिक बहुत ज़्यादा है। आ रही बात समझ में, right? Okay, there is perfect information and knowledge, right. इसके अंदर माना जाता है कि लोगों को पूरी बहुत इंफॉर्मेशन रहती है, क्योंकि आपको तभी प्रोडक्ट्स बेचोगे, और ये माना जाता है सामने वाले जो बंदे हैं, जो बायर्स हैं, वो बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, पढ़े लिखे बंदे हैं, उनको समझ में आती है, उनको नॉलेज चाहिए, ये भी माना जाता है। सो, uh, परफेक्ट कंपटीशन का फीचर क्या है? Perfect information and knowledge, right. This is also an important feature of perfect competition, right. Okay, so now let's move on to the next type of market which is monopoly. ये तो जनरली आपको वैसे ही पता होगी कि मोनोपोली क्या होती है। मोनोपोली के अंदर बेसिकली मोनोपोली बहुत ही सिंपल है समझना, वैसे पूरा टॉपिक ही बाय द वे बहुत ईजी है अगर आप अच्छे से पढ़ें तो, right. I don't think so कोई डाउट आने वाला है आपको इसमें। ओके, मोनोपोली, मोनोपोली मतलब एक सिंगल ही seller, single seller, right, but many buyers. मतलब एक टाइप का प्रोडक्ट मार्केट के अंदर सिर्फ एक ही कंपनी, एक ही, अ, कंपनी है जो बना रही है, सिर्फ एक ही seller. For example railways, Indian railways में क्या गवर्नमेंट की कंपनी, गवर्नमेंट की रेलवे चलती है, इंडियन रेलवे चलती है, राइट, सरकारी है सारी ट्रेनें, प्राइवेट फर्म को अलाउड नहीं है। तो सिर्फ इंडियन रेलवेज की क्या चल रही है, उसमें मोनोपोली चल रही है, पूरा एक ही कंट्रोल कर रही है। तो जो बायर है, लाइक हमारे जो नॉर्मल सिटीजन्स हैं, उनको, अ, जो रिलाय करना ही पड़ेगा, उनकी नहीं चलेगी उसमें। जो गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया, रेलवे ने डिसाइड कर दिया, वो accordingly they have to follow. Clear है? इसका एक और एग्जांपल भी समझ सकते हैं हम, आपको जो ज़्यादा आप रिलेट कर पाओगे कि लाइक मैं हमेशा बताता भी रहता हूँ कि आपके जो दो गाड़ियाँ हैं, एक थी टोयोटा फॉर्चुनर और एक थी फोर्ड एंडेवर। हुआ क्या, इन दोनों की टक्कर चलती थी आपस में। एक और भी गाड़ी है बट वो कभी ज़्यादा सीन में आई नहीं, आई होप आप समझ गए होगे। तो फॉर्चुनर और एंडेवर, इनमें टक्कर बहुत चलती थी, लेकिन जैसे ही फोर्ड जो है इंडिया से गई, अब एंडेवर बंद हो गई एक तरीके से। अब फॉर्चुनर की क्या चलती है, मोनोपोली चलती है। तो फॉर्चुनर के जो प्राइस थे, जहां वो दो साल पहले थर्टी थर्टी फाइव की रेंज में थे, अब वहीं फिफ्टी प्लस चल चुके हैं, क्योंकि उनकी मोनोपोली चल रही है। वो जैसे मर्जी चाहे प्राइस बढ़ाते चले जाएं, डिमांड में फर्क पड़ नहीं रहा ज़्यादा, इनफैक्ट और बढ़ ही रही है उनकी डिमांड। लोग जो है buyer will have to pay that much. Clear है? आ रही बात समझ में? तो ये क्या होती है, monopoly, single seller multiple buyers, right. यहाँ पे अच्छा एंट्री एग्जिट की अगर हम बात करें कि आपको एंट्री लेनी हो तो क्या ईजी है? नो, एंट्री बहुत डिफिकल्ट है इसके अंदर। क्लियर है? क्योंकि मोनोपोली चल इंडियन रेलवेज है, उन्होंने कंट्रोल कर रखा है, कोई भी प्राइवेट रेलवे वाला जो है आ ही नहीं पा रहे जब तक गवर्नमेंट ना बोलेगी। सेम आपका यहाँ पर भी है, दूसरे सेगमेंट के अंदर भी इतना ईजी नहीं है घुसना जब मोनोपोली चल रही हो किसी की, राइट। तो एंट्री लेना is not that easy. Clear है? ओके, सी, अब देखते हैं डेफिनेशन देख लेते हैं एक बार। So a pure monopoly is defined as a single seller of a product that is 100% of market share, right? 100% market share एक ही बंदे के पास हो, उसको बोलते हैं pure monopoly, right? Single seller. When we speak of monopolies, the following conclusions are made. The monopolist maximizes benefit, right? जो बायर है उन्हीं को पूरा बेनिफिट मिल रहा है, उन्हीं के मैक्सिमाइज हो रहे हैं प्रॉफिट। लाइक फॉर्च्यूनर है तो टोयोटा फॉर्च्यूनर की कमाइयाँ हो रही हैं, पूरा बेनिफिट मिल रहा है उनको। The prices may be fixed, right? Prices fix होते हैं। Then strong hurdles to entry and exit, yes और नो? बताया ना मैंने आपको, एंट्री और एग्जिट इतनी ईजी नहीं है, बहुत बड़ी डिफिकल्ट है, तभी तो, वरना अब तक कोई ना कोई बना चुका होता है एसयूवी, बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं। Only one business controls the whole industry, only one, सिर्फ एक ही बिजनेस कंट्रोल कर रहा होता है पूरी इंडस्ट्री को। एंट्री एग्जिट इसीलिए कहीं ना कहीं डिफिकल्ट है क्योंकि उनकी मार्केट बन चुकी है, उसको तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। क्लियर है? Okay, so this was monopoly. Now let's move on to the next type of market which is oligopoly, right? Oligopoly का मीनिंग आपको लिटिल मीनिंग बताऊं तो ओलिगोपोली, ओलिगो जो वर्ड है आपका ओलिगो, इसका मीनिंग होता है few, few people, few people, या फिर आप समझ सकते हैं एल्डर, एल्डर भी बोला जाता है, एल्डर पीपल। तो बेसिकली ओलिगोपोली का मतलब क्या है कि रूल बाय अ फ्यू, मतलब यहां पर जो है आपके जो सेलर है, right, there are few sellers, right. Monopoly में तो क्या था, सी मोनोपोली की जब बात करें तो मोनोपोली में तो सिंगल एक ही सेलर था, वेयर एज ओलिगोपोली की जब हम बात करें तो यहां पर क्या है आपके, मतलब बहुत ज्यादा सेलर भी नहीं है, but yes there are few sellers. इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, स्पेशली जो फोर, फोर व्हीलर्स है हमारे यहाँ पर, कार मेकिंग कंपनी जो है, there are मतलब एक से ज्यादा है बट स्टिल बहुत ही कम है, गिनी चुनी ही है, राइट। डबल डिजिट में भी नहीं मिलेंगे आपको, सिंगल डिजिट में ही मिलेंगी और वही मार्केट को रूल कर रही है। ठीक है, ये एक ओलिगोपोली का परफेक्ट एग्जांपल है कि there are few buyer sellers but multiple buyers. Buyers तो बहुत ज्यादा है लेकिन सेलर हैं बट बहुत फ्यू है। क्लियर है, ये होता है आपका ओलिगोपोली। अब इसके अंदर क्या है बेसिकली, इसके अंदर भी बात करूं एंट्री और एग्जिट की, ओलिगोपोलिस्टिक जो मार्केट होगी उसके अंदर एंट्री लेनी इतनी इजी नहीं होती हमेशा, वो थोड़ी सी डिफिकल्ट ही होती है। क्लियर है, क्योंकि वो रूल कर रहे हैं बेसिकली, जो कार मैन्युफैक्चरर्स है वो रूल कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल निसान नाम की कंपनी है, एक डाटसन नाम की कंपनी है, ये बहुत ही लेट एंट्री करी है इन्होंने, एंट्री करके लेकिन इतना ईजी नहीं है इनके लिए एंट्री करना, इसलिए सर्वाइव नहीं कर पा रहे उसने अच्छे से, right. Okay, an oligopoly is an industry dominated by a few large firms. For example, an industry with a 5 firm concentration ratio greater than 50% is considered as oligopoly. Don't worry about it. Simply ये कह रहा है कि पांच फर्म से ज़्यादा, पांच फर्म के अराउंड हो कुछ तो उसको ओलिगोपोली बोलते हैं। Then Okay, अब इसमें assumptions क्या है? All companies optimize profit, right? जो कंपनीज हैं उनके जो प्राइसेस होते हैं वो ही ऑलमोस्ट सिमिलर ही रहते हैं और वहीं सारा सारा प्रॉफिट लेके जा रहे होते हैं, राइट? वो पाँच छह कंपनी सारा प्रॉफिट गेन कर रही है। Yes yes. Pricing of oligopolies आपस में एक तरीके से डिसाइड कर रखा है इन्होंने, इन्होंने जो सेट कर रखा है कर रखा है, जो बायर्स हैं उनकी ज़्यादा नहीं चल रही होती, सेलर्स की ही ज़्यादा चल रही होती है, यहाँ पर यही बोला जा रहा है, right? Just a sec. Okay, so next feature क्या है इसका? Entrance and exit obstacles exist in the industry. Yes definitely, entry और एग्जिट इतनी इजी नहीं है, मैंने आपको बताया ना। ओके, होमोजीनियस और distinct goods, almost similar kind of goods ही होते हैं आपके, लाइक कार मेकिंग बताया, सारे गाड़ियां ही बन रही हैं। The sector is regulated only by few firms, right? Sadly what few corporation specifically entails is not well described, right? Basically यहाँ पर क्या है, फ्यू फर्म्स ही इसको क्या कर रही है, रेगुलेट कर रही है। तो this is what oligopoly is all about. All right, next monopolistic competition. ये एक different type of market structure है, राइट? इसको मोनोपोली और परफेक्ट कंपटीशन के बीच का कहीं कैटेगरी में रखा हुआ है, तो hence the name monopolistic competition. इसके अंदर क्या होगा बेसिकली कि एक ही टाइप के प्रोडक्ट्स होंगे, लेकिन मतलब एक ही लाइक आपकी जो टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट एग्जिस्ट कर रही है, लेकिन उस टूथपेस्ट के अंदर ही बड़ी सारी डिफरेंट कंपनीज है, पेप्सोडेंट है, कोलगेट है, और सबने अपनी एक ब्रांड बना रखी है, मतलब एक मोनोपोली एग्जिस्ट कर रही है उनकी खुद की। लाइक पेप्सोडेंट की अपनी एक मोनोपोली है, कोलगेट की अपनी एक मोनोपोली है, और भी डिफरेंट टाइप ऑफ जो आपके एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, जितनी भी आपकी कंपनीज है, तो हर एक ब्रांड ने होमोजीनियस प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन हर एक होमोजीनियस प्रोडक्ट्स के अंदर भी हर एक कंपनी ने अपनी एक मोनोपोली एग्जिस्ट कर रही है उनकी। तो इस टाइप के मार्केट को क्या बोलते हैं? Monopolistic competition, right? It is a market structure which combines element of monopoly and competitive markets, right? इसके फीचर्स क्या है? मेनी फर्म्स, राइट? यहाँ पर भी डेफिनेटली बहुत से लाइक कंपटीशन, परफेक्ट कंपटीशन देखा था ना हमने, बहुत सारी फर्म्स है, तो यहाँ पर भी एग्जिस्ट करती हैं। Freedom of entry exist definitely, competition वाले सारे फीचर, ऑलमोस्ट सारे फीचर्स में एग्जिस्ट करेंगे इसमें भी। फर्म प्रोड्यूस डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स, ये थोड़ा सा अलग है। परफेक्ट कंपटीशन में ऑलमोस्ट होमोजेनियस प्रोडक्ट्स है, यहाँ पर क्या है डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स, मतलब सारे आपस में कुछ कुछ डिफरेंट है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंट हर एक चीज में होगा, डिफरेंस होगा। Firms have price in inelastic demand, they are price makers because the good is highly differentiated. यहाँ पर जो प्रोडक्ट्स हैं आपस में, लाइक पेप्सोडेंट वगैरह, ये जितने भी हैं, जितने भी एग्जांपल दिए मैंने आपको, ये अपना प्राइस कहीं ना कहीं खुद डिसाइड कर रहे होते हैं, दूसरों से इतना इफेक्ट एज सच नहीं पड़ रहा होता उनके अंदर। क्लियर है? तो they are the price makers. आ रही बात समझ में? So firms are productively inefficient, right? Firms make normal profits in the long run but could make supernatural profits in the short term. Initially बहुत शॉर्ट टर्म के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है, बट लॉन्ग टर्म के अंदर इतना प्रॉफिट नहीं हो पाएगा as such, right? So this was monopolistic competition. Now let's do some questions.
Okay, first question, which of the following statement is true? A firm has no control over the prices of products under a monopoly. A firm has no control over the price of products under the perfect competition. A firm has no control over the price of its products under an oligopoly. A firm has no control over the price of its product under monopolistic competition. So correct answer क्या होगा इसका? इसका definitely the correct answer will be option B. अगर नहीं समझ में आया तो प्रीवियस वीडियो, अभी वीडियो को दोबारा से देखिए, आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा कि परफेक्ट कंपटीशन के अंदर कंट्रोल एज सच नहीं होता, मार्केट ही डिसाइड कर रही होती है, राइट। तो answer for this question will be option B. Next, which of the following statements about the monopoly market, monopoly is true? First option, under monopoly the total revenue is maximized when marginal revenue is less than zero. Okay. Under monopoly the total revenue is maximized when marginal revenue is equal to zero. Okay. Under monopoly the total revenue is maximized when marginal revenue is greater than zero. हमने ये चीज़ नहीं पढ़ी तो if you know about it well and good, नहीं पढ़ा तो don't worry about it. Next lecture में इस क्वेश्चन को भी अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया जाएगा कि मार्जिनल रेवेन्यू एंड ऑल क्या होता है, right. But as far as this question is concerned the correct answer is option B. Okay, next, which of the following statement is correct? Price discrimination is one of the main features of perfect competition. Okay, price discrimination is one of the main feature of oligopoly. Okay, price discrimination is one of the main feature of monopolistic competition. Okay, price discrimination is one of the main feature of monopoly, right? So the correct answer for this question will be option D. Price discrimination is one of the main feature of monopoly, because हमने पढ़ा है कि मोनोपोली के अंदर प्राइस जो है वो सेलर जो है वही डिसाइड कर रहा है, तो डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा, तो उसी की मर्जी चल रही होती है, बायर्स की तो नहीं चल रही होती। इस वे में क्या है, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन जो है ओलिगोपोली का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, right. Okay, next, which of the following statement is accurate? Oligopoly is a market that has a few large firms. Monopoly is a market that has a few large firms. Duopoly is a market that has a few large firms. Perfect competition is a market that has a few large firms. So the correct answer for this question will be option A, oligopoly, right? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आई होप सबने कर दिया होगा इस क्वेश्चन को। Next question, which of the following statement is correct? Okay, let's, हमने सप्लाई कर्व वगैरह नहीं पढ़ा तो we can ignore this question as well, we will do in the next lecture. So with this we have reached the end of our video, but just before ending I have a very important thing to tell you, which is which is microverse, right? Micro courses. Abhipedia ने एक बहुत ही अच्छा इनोवेशन स्टार्ट, आपके लिए एक इनिशिएटिव स्टार्ट कर रखा है, which is micro courses. Now what is micro course? इसको एक एग्जांपल समझते हैं कि लेट्स से आपको एक आ, किसी टॉपिक में प्रॉब्लम है, क्वांट के एक टॉपिक है, लेट्स से रेशियो प्रोपोर्शन है, तो आपको उसमें प्रॉब्लम है, तो अब उसके लिए अगर आप एक कोर्स को सर्च करने जाओगे तो आपके सामने क्या-क्या ऑप्शन आएंगे। सबसे पहला ऑप्शन आएगा कि आपको पूरा का पूरा कोर्स परचेज करना पड़ सकता है, right, which if you ask me is not at all efficient या नॉट एट ऑल अफोर्डेबल, बहुत एक्सपेंसिव भी पड़ेगा कहीं ना कहीं।
बिकॉज आपको सिर्फ एक टॉपिक प्रिपेयर करना है, तो इससे बेटर एक ऑल्टरनेटिव क्या होगा कि आपको सिर्फ क्वांट का मॉड्यूल परचेस करने के लिए मिल जाए कि सिर्फ क्वांट का मॉड्यूल परचेस कर लो, तो वो डेफिनेटली फर्स्ट से तो बेटर ही है। But what if I tell you कि इससे भी एक बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन आपके सामने रख दिया जाए कि आपको जो टॉपिक आपका वीक है, सिर्फ आप उस टॉपिक को बाय कर सकते हो, उसी से उसी टॉपिक को प्रिपेयर कर सकते हैं और उसी के अकॉर्डिंग पेमेंट भी करनी है, सिर्फ माइनर सी पेमेंट है। This is what micro course is all about, right. जहां पर हम जितने छोटे छोटे टॉपिक्स हैं आपकी, उनके छोटे छोटे लेक्चर्स प्रिपेयर कर रखे हैं, छोटे छोटे कोर्सेज प्रिपेयर कर रखे हैं, जिसको micro course बोला जाता है, राइट। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि micro course को आपको एक्सेस कैसे कर सकते हैं आप, right. Okay okay, so micro course को एक्सेस करने के लिए पहले आप जाइए abhipedia dot abhimanu dot com पे, राइट। इस वेबसाइट को एक्सेस कीजिए। Okay, just a second. Okay, so आप लॉगिन कीजिए abhipedia dot abhimanu dot com के ऊपर। जैसे ही लॉगिन करेंगे ये होम पेज खुल जाएगा आपके सामने। From here choose exam, scroll down SSC CGL, right. Now from here scroll down, see यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा micro course का, क्लिक ऑन इट। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाली विंडो ओपन होएगी। नाउ सी हेयर, सारे के सारे आपके सामने, अ, micro courses अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल हम जाते हैं क्वांट के अंदर, राइट। जैसे आप क्वांट पे क्लिक करेंगे, राइट, क्वांट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे सी ऑल पे जाके आपको सामने सारे के सारे micro courses ओपन हो जाएंगे। Mixture alligation, number system, simple interest and all. आप किसी भी जो भी आपको रिलेवेंट टॉपिक चाहिए आप उसको बाय कर सकते हैं एंड अपनी प्रिपरेशन को कंप्लीट कर सकते हैं, right. So with this, so with this we have reached the end of our today's video. I wish you good luck for your future endeavours. And by the way, just before ending this, आपको इन सारे कोर्सेज के जो रजिस्ट्रेशन लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप उस पर क्लिक करके इन कोर्सेज के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। सपोर्ट नंबर ही प्रोवाइडेड है, उस पर कॉल करके डेफिनेटली अपनी सारी क्वेरीज को रिजॉल्व कर सकते हैं। So now once again I wish you good luck for your future endeavours and until our next video, take care and bye. Thank you.